श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है, चंदरमा मन का कारक है, हमारे मन में जो भी उतार चड़ाव आते हैं, वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है, इसलिए चंदरमा की पोजिशन हमारे रोच के जिवन को प्रभावित करती और उसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं आपका राशिफल इस दिन कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पंचम भाव में गोचर करेंगे जिसके कारण इस समय में आपको अचानक से धनलाब हो सकता है गुप्त धन की प्राप्ती भी हो सकती है इस दिन आप पर धन की वर्षा होने की पूरी संभावना रहेगी आप जितना कमाते हो उससे जादा कमाने में काम्याब हो सकोगे इस समय में आपके इंकम में मुनाफ़े में आपको बड़त जरूर दिखेगी ये दिन आपके लिए काफी शुब रहेगा सेयर्स लोटरी और सटे में इंटरेस्टेट लोगों के लिए भी ये दिन काफी लखी सावित हो सकता है इस समय पर चंद्रमा लाब स्थान पर दुष्टी डाल रहे है उस वज़े से हर काम में मुनाफ़ा होता नजर आ रहा है इस समय में व्यापारी काफी व्यस्त रहेंगे उच्चायों को छूने का मोका इस समय में आपको मिल सकता है इस समय में नोकरी करने वाले लोग नाम और पैसा दोनों कमाएगे आपके आसपास काम करने वाले आपके सहकारी आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे इस समय में इंप्रिमेंट या किसी तरह की बोनस मिलने का योग भी बन रहा है दोस्तों अपने जीवन की या फिर किसी भी कारे से जुड़ी कोई जरूर करे प्लान करने से आज आपको सफलता जरूर मिलेगी इस समय में मैरिड लाइफ में मधूरता आएगी प्यार और आनन भरा महोल रहेगा लव रिलेशन्शिप के लिए भी दिन बहुत बढ़िया सावित होगा चंद्रमा के पंचम भाव में होने से जो लोग सिंगल है उन्हें अच्छे और नए रिष्टे बनाने में कामयाभी मिलेगी नया पार्टनर आपको इस समय में मिल सकता है जो लोग अविवाहित है उनके लिए अच्छे प्रस्थाव आने की संभावना बनी हुई है तो दिन पूरी तरह से आपके ही फेवर में रहेगा अगर इस इस समय में अगर कोई एक्जाम आती है तो आप उसे अच्छे से क्लियर कर पाओगे दिन आप के लिए शुब रहेगा इसका फाइदा ज़रूर उठाए दोस्तो संतान सुक के हिसाब से भी ये दिन काफी अच्छा जाने माला है आपके घर में इस समय में संतान की तरब से कोई अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है और जो लोग संतान सुक से वंचित है उन्हें इस समय में संतान की प्राप्ती हो सकती है इस समय में आपकी का भुमने फिरने का प्लाण बना रहे हो, तो जा सकते हो, यात्रा सुख़द रहेगी, सपल रहेगी, इस समय में आप काफी एनर्जी टीक रहोगे, स्वस्ट और मस्तर होगे, दोस्तो सुबह टहलने जरूर जाए, सुबह का टहलना हमारे स्वास्थे के लिए काफी फाइदे म दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह च तीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको необходимоookie देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुक्सान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डारेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीचे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तो हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के जो सीड़िया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वेज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीचे की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धन की देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चेड़ चेड़ा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुव नहीं है जी हाँ वो अशुभ माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुभ है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और आत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य दार मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक स से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शार ही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ, इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना है, घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है धन ला सकते है मा लक्ष्मी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद